मा के लिए मैंने कुछ लिखा है मुझे मा से बढ़कर कोई शब्त नहीं मिला है इसलिए मैंने सिर्फ मा ही लिखा है एक लड़की क्या क्या होती है जब पैदा होती है तो एक लड़की होती है और सबसे पहले वो एक बेटी होती है फिर छोटी होती है या बड़ी होती है फिर छोटी होती है या बड़ी बहन होती है एक लड़की क्या क्या होती है घर का गुरूर तो स्कूल की टॉपर होती है घर की आन तो देश की शान होती है एक लड़की क्या क्या होती है किसी की कहानी तो किसी महले की रानी होती है किसी की कहानी तो किसी महले की रानी होती है किसी आशिक की आशिकी तो किसी बेगहरत की दिवानी होती है किसी की जान तो किसी की जानम होती है, किसी की वफा तो किसी की बेवफा होती है किसी की शुबा तो किसी की शाम होती है, किसी के नाम होती है तो किसी की राम होती है, एक लड़की क्या क्या होती है किसी की बहु तो किसी की बेटी होती है, किसी की जठानी तो किसी की देवरानी होती है, एक लड़की क्या क्या होती है किसी की मा तो किसी की मामी होती है किसी की मा तो किसी की मामी होती है किसी की ननद तो किसी की साली होती है एक लड़की क्या क्या होती है किसी की मुसीबतों से लड़ने वाली वो खंबा होती है किसी की मुसीबतों से लड़ने वाली वो खंबा होती है तो किसी की यारो अम्मा होती है तो एक लड़की क्या क्या होती है किसी की अनपड़ी सी कहानी होती है किसी की अनपड़ी सी कहानी होती है तो किसी की नानी होती है एक मिल्ट सोरी किसी की अनपड़ी सी कहानी होती है तो किसी की नानी होती है और इसी के साथ खत्म होती, ये कहानी होती है, एक लड़की क्या क्या होती है? तुम्हें महबबत करूं पागल हो क्या एक तरफा करूं पागल हो क्या बस तुम्हारा ही हो जाओं पागल हो क्या तुम्हारे लिए खुद को लिटा दूं पागल हो क्या बस तुम्हारे लिए खुद को मिटा दूं पागल हो क्या क्या ? क्या ? कल छोड़ जाूगी पागल कहकर पागल हो क्या ? थैंक यो भाई थैंक ये